Welcome back to the online classes everyone. In today's class we are going to see Should Wizard Hit Mommy by John Updike. आज के वीडियो लेक्चर में जो चैप्टर है वो एक इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्वेश्चन है, जहाँ पर पूछा जा रहा है क्या विजर्ड को मॉमी को हिट करना चाहिए, क्या विजर्ड मॉमी को हिट करेगा, शुड विजर्ड हिट मॉमी। तो एक इंटरोगेशन है, इसका मतलब थ्रू आउट द चैप्टर आपको सर्कमस्टांसेस दी जा रही हैं जहाँ पे आपको जजमेंट करनी है। तो बिल्कुल सही अप्रोच है आपका, इस टाइटल से इतना जो अप्रोच है वही इंट्रोडक्शन भी है। इंट्रोडक्शन ये है कि स्टोरी जो है जैक के अराउंड रिवॉल्व होती है। जैक जिनके दो बच्चे हैं, जो और बॉबी, उनकी वाइफ क्लेयर है जिसको अभी थर्ड चाइल्ड होने वाला है। जैक की एक हैबिट है कि वो स्टोरी सुनाते हैं किसको, जो को। लेकिन जो पहले ऐसा होता था कि जो स्टोरी सुनते ही चुपचाप सो जाया करती थी, पर अब जो है जो उनको क्वेश्चन करने लगी, इंटरप्ट करती है, बीच में सवाल पूछती है। तो यही है, when the child starts growing up, the child the child doesn't believe everything to be true. जो भी एडल्ट्स बोल रहे हैं वो सारे बात सच हो, ये बच्चे भरोसा नहीं करते हैं, इंटरोगेशन शुरू करते हैं। तो जो अब उस स्टेज पे थी लाइफ के, जब वो बार बार किसको क्वेश्चन कर रही थी, जैक को क्वेश्चन कर रही थी। So Jack now finds himself in a fix, एक बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन में जो है फंस जाता है। कौन फंस जाता है, कौन फंस जाता है, जो फंस जाता है कि सवाल के जवाब कैसे दें, ठीक है। बट फिर भी वो आराम से उसको समझाने की कोशिश करता है। बट फिर भी जो कहती है कि जो पापा आप कह रहे हो और जो स्टोरी की एंडिंग आप डिसाइड कर रहे हो वो गलत है, जो मैं कह रहा हूँ, कह रही हूँ वो सही है। तो बच्चे अब सिर्फ क्वेश्चन नहीं कर रही है, वो कह रही है कि स्टोरी का जो एंडिंग है उसको चेंज करिए आप। तो वो बच्चा अपना थिंकिंग रख रहा है। तो एक तरह से ये थ्रू आउट द स्टोरी ये क्लैश है कि कैसे जो पेरेंट्स हैं वो ग्रोइंग अप बच्चे को कैसे संभालते हैं और उस क्लैश को कैसे फेस करते हैं, वो चीज़ जो है राइटर हाईलाइट किए हैं थ्रू आउट द स्टोरी. अब ये स्टोरी देखिए, ये हैं कौन आपके, ये हैं आपके फादर जैक, ये हैं जो, ये बॉबी और ये उनकी मम्मी क्लेयर, ठीक है। ये चारों अच्छी फैमिली है, रह रहे हैं, लेकिन इनको सुलाने के लिए जो को स्टोरी सुनाता है कौन, जैक डेली पापा। तो जैक जो है ये अपनी बेटी जो को स्टोरी सुना रहे हैं। जो और जैक की बहुत अच्छी बनती है और अभी तक जो जैक जो थी वो जोआन जो सारी स्टोरीज चुपचाप फादर की सुनती थी और वो सारी स्टोरीज चुपचाप मान लेती थी। अच्छा, जो जैक है वो ज़्यादा स्टोरी में चेंजेस भी नहीं करते थे। स्टोरी का एक पैटर्न होता था जो हर स्टोरी में सेम होता था, बस उसमें कैरेक्टर्स को थोड़े से चेंज कर देते थे।
अब आज फिर ये स्टोरी सुना रहे हैं। पहले ऐसा होता था स्टोरी सुनते सुनते हाफ मिडवे में ही वो सो जाती थी, पर अब वो सोना तो बहुत दूर की बात है, वो बिल्कुल ब्राइट आइज से ओपन करके देख रही है, चीज़ों को ऑब्जर्व कर रही है। अभी वो देखिए जैसा आप फिगर में देख रहे हैं, she is opening one eyes and listening, she is questioning. और वो बेचारा बार बार कह रहा है यार मम्मी, उसकी जो मम्मी है नीचे पेंटिंग का काम कर रही है, and she is already carrying a child, their child. तो वो चाहता है कि वो जाके मम्मी की भी मदद करे, लेकिन ये सोने का नाम नहीं ले रही है। अच्छा, हर स्टोरी में ऐसा होता है कि स्टोरी स्टार्ट होती है जहाँ पर एक क्रिएचर के बारे में बात करते हैं, वो क्रिएचर मस्त अपनी लाइफ जी रहा होता है, लेकिन उसको एक प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम के लिए वो बहुत परेशान रहता है, वो हमेशा जाता है क्वेश्चन पूछने वाइज। हर स्टोरी में ऐसा होता है, एक उल्लू से जाता है क्वेश्चन पूछने, वो उल्लू जो है उस क्रिएचर को कहाँ भेजता है, एक विजर्ड के पास भेजता है। विजर्ड मतलब एक मजीशियन के पास भेजता है, ठीक है। वाइज उल्लू किसके पास भेजा, मैजिशियन के पास, ठीक है। वाइज आउल, उल्लू और वाइज, तो वाइज आउल किसके पास भेजा, मैजिशियन के पास भेजा। जो मैजिशियन होता था वो हमेशा वो मैजिक करके उसको ठीक कर देता था और हैप्पी एंडिंग हो जाती थी, और इन रिटर्न कॉइन्स माँगता था, और कॉइन्स हमेशा थोड़े से कम होते थे। किसके पास, जो क्रिएचर है, जो क्रिएचर है, मान लीजिए एक डॉग की स्टोरी है, डॉग को कोई प्रॉब्लम है, डॉग गया आउल के पास, आउल ने भेजा उसको विजर्ड के पास, विजर्ड ने मैजिक करके उसको ठीक कर दिया, विजर्ड ने कुछ पैसे मांगे। तो अब डॉग के पास एग्जैक्टली जितना पैसा मांगा उससे थोड़ा सा कम होता था, तो फिर विजर्ड उसको एक कुएँ में भेजता था, वो कुएँ से बाकी पैसा ले आता था और वो पेमेंट करके आराम से चला जाता था, हैप्पी एंडिंग हो जाती थी। पर इस बार बच्चे की ज़िद को ना ध्यान में रखते हुए वो एक सैड एंडिंग कर देता है स्टोरी की। कौन सैड एंडिंग कर देता है? जैक। इस बार ये क्रिएचर था रॉजर स्कंक। स्कंक एक क्रिएचर होता है, इसकी बैड स्मेल होती है। ये स्कंक जो है इसकी सब कुछ अच्छा था, इसकी फैमिली की सिग्नेचर स्मेल थी, लेकिन इसको इसके जो फ्रेंड्स हैं, प्लेमेट्स हैं, उसको बदबूदार कह के हटा देते थे और कभी उसके साथ खेलते नहीं थे। तो ये रॉजर स्कंक जाता है किसके पास, इसी वाइज उल्लू के पास। वाइज आउल उसको सजेशन देता है कि तुम जाओ किसके पास, विजर्ड के पास। तो वो कहाँ जाता है, विजर्ड के पास चला जाता है। अब विजर्ड के पास जाएगा तो विजर्ड उसकी स्मेल ठीक कर देगा। अभी तक तो स्टोरी सब ठीक थी, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि विजर्ड जो है स्मेल तो ठीक कर देता है, लेकिन रॉजर स्कंक की मम्मी जब वो वापस आता है तो वो रोज़ की स्मेल करवा के आता है। तो रॉजर स्कंक की मम्मी जो है बहुत गुस्सा करती है, कहती है कैसी बदबूदार स्मेल लेके, ये तो हमारी फैमिली का सिग्नेचर नहीं है। तो कहता मम्मी ये अच्छी है, बाकी मेरे फ्रेंड्स के लिए ये अच्छी है। तो कहती है नहीं मैं तुमको मारूँगी, चलो विजर्ड से अपनी स्मेल चेंज करा के आओ। तो अब आपको देखना है क्या विजर्ड स्मेल चेंज करता है या विजर्ड मम्मी को मार के भगा देता है।
ठीक है, तो ये स्टोरी का ट्विस्ट है। अब आप देख लीजिए about the author. John Hoyer Updike, March 18, 1932। और इनकी डेथ कब हुई? अभी जल्दी 2009, 27 जनवरी 2009। ये एक अमेरिकन नॉवेलिस्ट, पोएट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, आर्ट क्रिटिक और लिटरेरी क्रिटिक भी थे। क्रिटिक कौन? जो मतलब स्टडी करता है वर्क को अलग अलग और क्वेश्चन करता है। ठीक है, one of the three writers to win Pulitzer Prize for fiction more than once. तो ये उन कुछ राइटर, तीन राइटर जो है वो एक बार से ज़्यादा पुलित्जर प्राइज़ जीते हैं फिक्शन के लिए, इमेजिनरी स्टोरीज़ के लिए, और उन तीनों में से एक हैं John Hoyer Updike. Updike published more than 20 novels, more than a dozen, dozen of short stories collection, as well as poetry, art and literary criticism and children's book during his career. अब कुछ वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं। नैप, तो जब शॉर्ट स्लीप आप डे में लेते हैं उसको नैप कहते हैं। और नैप के लिए एक कस्टम था कि जैक स्टोरी सुनाएगा। विजर्ड एक मैन था जिसके पास मैजिकल पावर थे, एक मैजिकल चार्म से वो क्या करता था, चेंज कर देता था जो भी प्रॉब्लम, और कुछ पन-, पेनीज माँगता था। पेनीज मतलब वही कुछ coins. Supper, evening meal, evening meal के लिए रॉजर्स का स्मेल चेंज करवा के वापस आता है तो उसको बहुत ज़्यादा <clears throat> दिक्कत होती है, किसको, उसकी मम्मी को। ये सारी मीनिंग्स को रिलेटेबल है स्टोरी में। Fatiguing, something which cause to feel exhausted. Rite मतलब एक सोशल कस्टम था। फ्यूटाइल मतलब यूजलेस, पॉइंटलेस। शोन पास्ट पार्टिसिपल है शाइन का। स्कंक एक कैट साइज का एनिमल होता है, फोटो देखी आपने। Stirred, move slightly. Woodland, land covered with trees. Solemnly, with deep sincerity. Foreseen, be aware of beforehand. Zest, great enthusiasm and energy. Humiliation, किसी को शर्मिंदा करना। स्टिंकी मतलब अनप्लेजेंट स्मेल। अब आज हम लोग थीम के साथ इस वीडियो को ओवर कर देंगे और लेक्चर का जो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। जो स्टोरी है वो कुछ मॉरल इश्यूज के साथ डील करती है और जो एडल्ट्स की कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं कि वो कैसे चाइल्डिश इनोसेंट के साथ क्लैश ना करें, उनको समझा के हटा दें, वो चीज़ से ये बहुत ज़्यादा डील करता है चैप्टर। फादर जैक अपनी स्टोरी जो, जो डॉटर है उनको स्टोरी सुनाते हैं अपने चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस, फेलियर्स, कॉम्प्लेक्सेस से इन्फ्लुएंस होकर। और वहीं अदर हैंड पे अब जो कि अपनी दुनिया में है वो बेटी who is growing up, वो उससे बाहर आने की कोशिश नहीं करती और वो बहुत ज़्यादा बुरा फील करती है किसके लिए, रॉजर स्कंक के लिए, कि क्यों उसके प्लेमेट्स उसको रिजेक्ट कर, और इसलिए वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, रॉजर स्कंक के पॉइंट ऑफ व्यू से वो चाहती है क्या स्टोरी में कि रॉजर स्कंक के साथ भला हो। ठीक है, तो वो चाइल्डिश जो ईगो होता है, चाइल्डिश व्यू होता है, चाइल्डिश एटीट्यूड होता है, उसको हाईलाइट करते हैं। The ending of the story also highlights the fact that the children must understand that one must accept one's identity and gracefully accept the way we are created. तो आप देख रहे हैं लास्ट में उसकी मम्मी स्मेल चेंज करवा देती ही है। तो उसमें ये भी एक मॉरल लेसन जो है वो जॉन जैक समझाना चाहते हैं जो को कि जो आपकी रियल आइडेंटिटी है उसमें जीना सीखिए, उसमें रहना सीखिए, ना कि किसी और की आइडेंटिटी में। तो ये है स्टोरी आपकी, ठीक ठाक स्टोरी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मैंने सेट कर दिए हैं और कुछ इंपॉर्टेंट आंसर्स भी कि आप कैसे लिख सकते हैं आंसर, ठीक है। चलिए अभी जो आज के लिए है वो इतना कंटेंट ठीक है, जो अगली क्लास है उसमें हम लोग ऐसा लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देख लेंगे। In the evenings and for Saturday naps like today's. आज का क्या था, सैटरडे का आफ्टरनून नैप था। जैक अपनी डॉटर जो को एक स्टोरी सुनाता है, ठीक है, आउट ऑफ हिज हेड, अपने मन से बनाकर। And this custom began when she was two, ठीक है, and it was now two years old. और वो कस्टम भी अब कितने साल का हो गया, दो साल पुराना हो गया है, ठीक है। Okay, that's all for today, I will be explaining otherwise. तो वही है कि रॉजर करके, रॉजर के आगे कोई एक नाम रख देता है, रॉजर कोई एक क्रिएचर रख देता है, Roger fish, Roger squirrel, Roger chipmunk, all this, ठीक है। That's all for this class today. We will see the line by line explanation in the next class. Thank you.